दोस्तो आईपिल 2023 के एडिशन का 24 वो मुकाबला आज RCB और चन्नाई की टीमों के बीच खेला गया था इस मुकाबले में अब यहाँ पर चन्नाई सूपर किंक्स की जीत के बाद अब IPL के पोईंस्टेबल में IPL के अंगतालिका में बड़े बदलाओ बड़े वलेट फेर हो आपको इस वीडियो में आज के मुकाबले के बाद के आईपिल के नई पोईंस्टेबल बताए यही कि तो आप वीडियो को लाइक करके आप चैनल को सब्सकाइब करता कि आप किर मिलی तो एक तरीक से प्लियोप्स की रेस से ये टीम almost almost बार हो चुकि जबकि नबर नो पर हैधराबाद के टीब है फेधराबाद ने 4 मुकाबले के लिए 2 मुकाबल में जीत मिली 2 मुकाबल में हर पिछले 2 लगतार मुकाबले जीत कर चार कोईंट के साथ यह तीम नंबर पर हिद्राबाद की तार चार मेच के लिए दो मेचों में जीत मिली दो मेचों में हार मिली तो चार पॉइंट के साथ यहाँ पर मुंबई की टीम नंबर साथ पर आज एकर मुंबई की टीम में जीत जाती है तो मुंबई भी पॉइंस टेवल में नंबर दो नंबर तीन पर जा सकती, जब की नंबर 6 पर कॉलकता की टीम में पाच मैचे में दो जीत और तीन हार के साथ कोलकता ने 4 पॉइं। आप लेखेले चार मुकाबले जीते केवल एक मुकाबला हा रहा है तो आट पॉइंट्स के साथ राजस्तान की टीम टॉप पर इस परकार से हल फिलाल में IPL की पॉइंट्स टेवल यहाप पर बन चुकिए विस आप कमेंट करके बताई आपके अकोडिंग आखिर आज की पॉइंट्स टेवल को देखते हूँ आपके कोडिंग कोज से चार टीम अप लिवस में क्वालिफाई कर रही है आप कमेंट जरूर करें इसके साथ हमारी इस वीडियो कर लाईगो और चैनल को जरूर करें सब्सक्राइब